हेलो एवरीवन, आपका एक बार फिर से वेलकम करते हैं आज के हमारे इस फ्रेश वीडियो पे। तो आज इस वीडियो के अंदर मैं आपके साथ डिस्कस करने वाला हूं quant mid cap fund direct growth के बारे में। इसमें मैं आपसे डिस्कस करूंगा कि ये जो म्यूचुअल फंड है इसने पिछले एक साल, तीन साल, पाँच साल या फिर एनुअल रिटर्न क्या दिया है, आज के डेट में इसका एक एनएवी का प्राइस क्या है, ये कितने स्टार रेटिंग म्यूचुअल फंड है, इसमें आप मिनिमम एसआईपी अमाउंट क्या लगा सकते हैं और इसका फंड साइज क्या है। साथ ही साथ मैं आपसे डिस्कस करूंगा इसके अंदर कौन-कौन सा स्टॉक लिस्टेड है और अगर आप इस म्यूचुअल फंड में कुछ पैसा जमा किए होते तो पिछले एक साल, तीन साल, पाँच साल के अंदर आपको क्या रिटर्न देखने को मिलता। और लास्ट में मैं आपसे डिस्कस करूंगा कि क्या हमें quant mid cap fund direct growth के अंदर INVESTMENT करना चाहिए या फिर नहीं करना चाहिए। अगर आपने ऑलरेडी इन्वेस्ट किया है तो आगे आप अपना एसआईपी या फिर लमसम के साथ क्या करेंगे। Quant mid cap fund direct growth ये एक इक्विटी म्यूचुअल फंड है जो कि मिड कैप कैटेगरी के अंदर आता है और ये काफ़ी हाई रिस्क म्यूचुअल फंड है। इसने जो पिछले एक साल में रिटर्न दिया है वो उनसठ पॉइंट आठ जीरो परसेंट का रिटर्न है। तीन साल के रिटर्न के ऊपर बात करते हैं तो तीन साल में पैंतीस पॉइंट तीन पाँच परसेंट का रिटर्न है। पाँच साल के रिटर्न के ऊपर बात करें तो पाँच साल में चालीस पॉइंट छः पाँच परसेंट का रिटर्न है और अगर एनुअल रिटर्न की बात करें तो एनुअल रिटर्न है बीस पॉइंट सात तीन परसेंट का। ध्यान देंगे अभी जो भी रिटर्न मैंने आपके साथ यहाँ पे डिस्कस किया ये इनका वन टाइम यानी कि लमसम का रिटर्न है। अगर आप एक बार में कुछ पैसा जमा करते तो आपको ये रिटर्न देखने को मिलता। अगर आप एसआईपी के थ्रू INVESTMENT करेंगे तो रिटर्न आपको कुछ और मिल सकता है। तो क्या रिटर्न मिल सकता है ये चीज मैं इसी वीडियो के अंदर आपके साथ डिस्कस करूंगा। अगर आपको इस तरीके का म्यूचुअल फंड रिव्यू देखना पसंद है तो एक हमारा और मेन चैनल है जो कि अभी आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा, तो एक बार जरूर आप इस चैनल पे विजिट कीजिएगा। इसमें मेरा अभी करंटली बीस हज़ार से प्लस सब्सक्राइबर भी हो चुका है और बहुत ज़्यादा प्यार मिल रहा है, तो एक बार भी जरूर आप इसको विजिट करेंगे। इसमें मैंने अच्छे अच्छा वीडियो और डेली अपडेट करता हूँ वीडियो को। हम लोग एनएवी के ऊपर बात करते हैं तो आज के डेट में इसका एक एनएवी का प्राइस है दो सौ तिहत्तर रुपया उनचास पैसा। रेटिंग की बात करें तो five star rating mutual fund है। इसमें मिनिमम एसआईपी अमाउंट आप एक हज़ार रुपया लगा सकते हैं और इसका फंड साइज है बिरानवे सौ बिरासी करोड़ का। अब बात करते हैं कि अगर आप इस म्यूचुअल फंड के अंदर कुछ पैसा जमा किए होते तो फिर आपको क्या रिटर्न देखने को मिलता, और यहीं पे आपको समझ में आएगा कि अगर आप एसआईपी के थ्रू INVESTMENT करेंगे तो रिटर्न आपको क्या मिलेगा। इससे पहले अगर आपने अभी तक अपना INVESTMENT स्टार्ट नहीं किया, स्टार्ट करना चाहते हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने अपना demate account का रेफरल लिंक दिया है। अगर आप मेरे रेफरल लिंक से ज्वाइन करते हैं तो फिर आपको कुछ रिवार्ड्स देखने को मिलेगा और आपको अकाउंट ओपनिंग या फिर अकाउंट मेंटेनेंस का कोई भी चार्ज नहीं देना होगा। अगर आप इस म्यूचुअल फंड के अंदर पाँच हज़ार रुपया पर मंथ जमा करते तो एक साल में आपका पैसा जमा होता साठ हज़ार, आपको मिलता पचहत्तर हज़ार तीन सौ छियालीस रुपया, यानी कि एक साल में आपको एसआईपी के थ्रू पच्चीस परसेंट का रिटर्न मिलता है, जो कि काफ़ी अच्छा रिटर्न है।
तीन साल की बात करें तो तीन साल में आपका पैसा जमा होता है एक लाख अस्सी हज़ार, आपको मिलता है दो लाख अट्ठासी हज़ार नौ सौ चौवन रुपया, यानी कि तीन साल में आपको एस I P के थ्रू साठ परसेंट का रिटर्न देखने को मिलता। और पाँच साल की बात करें तो पाँच साल में आपका पैसा जमा होता तीन लाख, आपको मिलता सात लाख उनचालीस हज़ार दो सौ, यानी कि पाँच साल में आपको एस I P के थ्रू एक सौ छियालीस परसेंट का रिटर्न देखने को मिलता। अब अगर बात करें कि इस म्यूचुअल फंड के अंदर आप एक बार में एक लाख रुपए का लमसम किए होते तो एक साल में आपका एक लाख रुपया एक लाख उनसाठ हज़ार आठ सौ रुपया होता। तीन साल में आपका एक लाख रुपया दो लाख सैंतालीस हज़ार नौ सौ छप्पन रुपया होता और पाँच साल में आपका एक लाख रुपया पाँच लाख पचास हज़ार चार सौ छब्बीस रुपया होता। होल्डिंग की अगर बात करें तो इसके अंदर जो टोटल स्टॉक लिस्टेड है वो टोटल तीस स्टॉक लिस्टेड है। अगर हम इसमें टॉप टेन और उसके सेक्टर वाइज डिस्कस करें तो पहला नाम आता है रिलायंस इंडस्ट्रियल लिमिटेड एनर्जी क्षेत्र, H D F C bank limited financial, Aurobindo pharma limited health care, Samvardhana Motherson international limited automobile, container corporation of India limited service, steel authority of India limited metal and mining, Sun TV networks limited service, Linde India limited chemicals, NHPC limited energy, Adani power limited energy के क्षेत्र में है। अगर इसकी होल्डिंग एनालिसिस की बात करें तो इक्विटी पे है अठासी परसेंट, कैश पे आठ पॉइंट पाँच और डेप्ट पे है तीन पॉइंट पाँच परसेंट। इसकी इक्विटी सेक्टर एलोकेशन की अगर बात करें तो एनर्जी पे है बाईस परसेंट, सर्विस पे सोलह पॉइंट चार, फाइनेंशियल पे पंद्रह पॉइंट आठ, हेल्थ केयर पे तेरह पॉइंट चार, अदर्स पे बारह पॉइंट एक, ऑटोमोबाइल पे बारह और मेटल एंड माइनिंग पे आठ पॉइंट दो परसेंट। यानी कि अगर आप quant mid cap fund के अंदर अपना पैसा इन्वेस्ट करेंगे तो आपका पैसा इन सारी कैटेगरी पे डिस्ट्रीब्यूट होकर के लगेगा। एक बात यहाँ पे आपको खुद से एनालाइज करना है कि क्या quant mid cap fund पिछला जो रिटर्न दिया है क्या वो आगे इसी तरीके से परफॉर्म करेगा। तो ये चीज़ जानकारी होने से पहले आपको जानना चाहिए इसके अंदर स्टॉक क्या है, क्योंकि स्टॉक अगर अच्छे से परफॉर्म करेगा तो फिर quant mid cap fund अपने आप ऊपर जाएगा। और इसकी इक्विटी सेक्टर एलोकेशन यानी स्टॉक का इक्विटी सेक्टर एलोकेशन को अगर देखें तो एनर्जी पे सबसे ज़्यादा परसेंटेज है और आज की डेट में अगर कोई स्टॉक अच्छा परफॉर्म कर रहा है तो वो एनर्जी सेक्टर का स्टॉक काफ़ी अच्छा परफॉर्म कर रहा है। तो जिसके वजह से एक तो एनर्जी सेक्टर काफ़ी अच्छा है, financial sector, health care, automobile और मेटल एंड माइनिंग, तो इतने सारे सेक्टर इसमें काफ़ी अच्छा है जो कि आज के डेट में काफ़ी अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं। तो इनके जो है ग्रो होने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा दिख रहे हैं। तो अगर आप एक मिड कैप म्यूचुअल फंड ढूंढ रहे हैं तो ये आपके लिए अच्छा विकल्प है, क्योंकि इसने 50 परसेंट जो अपना क्राइटेरिया था वो पास कर चुका है। और अगर 50 परसेंट हम लोग रिटर्न एंड रैंकिंग पे देखेंगे, अगर वहाँ भी अच्छा इसका रैंकिंग रहा तो फिर हम लोग इसके अंदर अपना INVESTMENT करेंगे।
इसकी एडवांस रेशियो की अगर बात करें तो इसका प्राइस टू अर्निंग रेशियो पैंतीस पॉइंट सात पाँच और पीबी रेशियो तीन पॉइंट दो चार। अगर आप इस म्यूचुअल फंड के अंदर अपना पैसा इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो फिर minimum lump sum first time पाँच हज़ार रुपये का करना होगा और अगर आप सेकंड टाइम भी लमसम करना चाहे तो एक हज़ार रुपये से कर सकते हैं। और अगर एसआईपी के थ्रू आप अपना पैसा इन्वेस्ट करेंगे तो मिनिमम आपको एक हज़ार रुपये का एसआईपी करना होगा। रिटर्न एंड रैंकिंग के ऊपर बात करते हैं और यहाँ से हम लोग 50 परसेंट जो क्राइटेरिया था उसको देखेंगे। तो सबसे पहले quant mid cap fund का फंड रिटर्न जो कि एक साल में उनसठ पॉइंट आठ, तीन साल में पैंतीस पॉइंट चार, पाँच साल में चालीस पॉइंट छः और एनुअल है बीस पॉइंट सात का। वहीं पे इस कैटेगरी का जो एवरेज रिटर्न होता है यानी कि equity mid cap mutual fund का एक साल में बावन, तीन साल में पच्चीस पॉइंट नौ, पाँच साल में अट्ठाईस पॉइंट नौ का है। तो यहाँ से देखेंगे ये म्यूचुअल फंड एक साल, तीन साल या फिर पाँच साल हमेशा अपना कैटेगरी एवरेज रिटर्न को बीट करके आपको ज़्यादा रिटर्न दिया है। इवन तीन साल और पाँच साल में तो ये टॉप फाइव में भी अपना जगह बना पा रहा है और पाँच साल में तो top one mid cap mutual fund अभी भी बना हुआ है। तो अगर आप एक midcap mutual fund ढूंढ रहे हैं तो quant mid cap fund आपके लिए अच्छा विकल्प है। इसके अंदर आप अपना INVESTMENT कर सकते हैं। अगर आपने ऑलरेडी इन्वेस्ट किया है तो आगे आप अपना एसआईपी या फिर लमसम को कंटिन्यू रखेंगे। अगर इसके आसपास आपको इसी तरीके का सिमिलर फंड्स देखना हो तो इसके आसपास एक इससे अच्छा सिमिलर फंड्स है जो कि है Motilal Oswal mid cap fund direct growth, five star rating mutual fund है। एक साल का रिटर्न है इकहत्तर पॉइंट सात, तीन साल में चालीस, फंड साइज है चौदह हजार चार सौ पैंतालीस करोड़ का। ये quant mid cap से कहीं ज़्यादा आगे है। इनकी एक्सपेंस रेशियो की बात करें तो इनका एक्सपेंस रेशियो 0.58% का। एग्जिट लोड की बात करते हैं, अगर आप इन्वेस्ट किया हुआ पैसा तीन महीने के अंदर निकालेंगे तो फिर आपको 0.50% का एग्जिट लोड देना होगा। और स्टम्प ड्यूटी की बात करें तो स्टम्प ड्यूटी है 0.005%। टैक्स इम्प्लानेशन की बात करते हैं, अगर आप इन्वेस्ट किया हुआ पैसा एक साल के अंदर निकालेंगे तो जो भी आपका रिटर्न होगा उस पर आपको 20% का टैक्स पेमेंट करना पड़ेगा। अगर आप एक साल के बाद इससे अपना पैसा निकालते हैं और एक साल में अगर एक लाख पच्चीस हज़ार का रिटर्न बनता है तो फिर आपको साढ़े बारह परसेंट का टैक्स पेमेंट करना होगा। यानी कि शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन आपको बीस परसेंट देना है और लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन पे आपको जो टैक्स देना है वो साढ़े बारह परसेंट का टैक्स पेमेंट करना है। अगर कोई इन्वेस्टर एक साल के बाद इससे अपना पैसा निकालता है और एक साल में अगर एक लाख पच्चीस हज़ार का रिटर्न नहीं बनता है तो फिर उनको साढ़े बारह परसेंट का टैक्स पेमेंट नहीं करना होगा। इसकी fund house and investment objects की बात करें तो quant mutual fund total asset पे इंडिया पे नंबर चौंतीस पे रैंक करता है। इसका टोटल असिस्ट अंडर मैनेजमेंट है नब्बे हज़ार छः सौ पच्चीस करोड़ का।
Quant mid cap fund direct growth ये एक इक्विटी म्यूचुअल फंड है जो कि लॉन्च किया गया है क्वांट म्यूचुअल फंड की तरफ से। संजीव शर्मा अभी इस फंड का करंट फंड मैनेजर है। इस फंड का करंटली असिस्ट अंडर मैनेजमेंट है नब्बे हजार छह सौ छब्बीस करोड़ का और लेटेस्ट नबी है दो सौ तिहत्तर रुपया उनचास पैसा। Quant mid cap fund direct growth ये एक काफ़ी हाई रिस्क म्यूचुअल फंड है। इसमें मिनिमम एस I P amount एक हज़ार रुपया का रखा गया है और मिनिमम लमसम पाँच हज़ार रुपया का रखा गया है। अगर आप इन्वेस्ट किया हुआ पैसा तीन महीने के अंदर निकालेंगे तो फिर आपको 0.50 परसेंट का एग्जिट लोड देना होगा। और इसकी फंड बेंचमार्क की अगर बात करें तो इसका फंड बेंचमार्क है Nifty mid cap 150 total return index. तो आज इस वीडियो के अंदर मैंने आपके साथ डिस्कस किया quant mid cap fund के बारे में। फिर मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट को इस तरीके का वीडियो की अच्छी जानकारी को लेकर के।